हेलो दोस्तों ms mathematics में आप सभी का स्वागत है। मैं सोनू गुप्ता और अभी हम लोग देखने वाले हैं कि जो नया ज्वाइनिंग हो रहा है आरआरबी ग्रुप डी में, जितने भी कैंडिडेट का नया नया ज्वाइनिंग हो रहा है तो उन लोगों को क्या सैलरी मिलेगा, मतलब सैलरी का क्या स्केल होगा, कितना नेट सैलरी मिलने वाला है। दोस्तों इन इन सभी चीज़ों को हम लोग स्टेप बाय स्टेप करके देखने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहें, ठीक है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक सैलरी जो है वो 1800 ग्रेड पे है, तो 1800 ग्रेड पे पे जो बेसिक सैलरी मिलेगा वो बेसिक सैलरी आपका मिल जाएगा अट्ठारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये तो बेसिक सैलरी होगा दोस्तों, उसके बाद डीए मिलेगा। तो बेसिक सैलरी का कितना परसेंट मिल जाएगा डीए, तो बयालीस परसेंट, ठीक है, फोर्टी टू परसेंट जो है वो बेसिक सैलरी का डीए मिल जाएगा दोस्तों। तो डीए फोर्टी टू परसेंट अगर हम निकालते हैं अठारह हज़ार से, तो कुल मिलाकर सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये बनते हैं। तो सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये ये मिल गए, अठारह हज़ार बेसिक मिल गया। उसके बाद H R A, H R A निर्भर करता है जगह पर, ठीक है, कि किस जगह पे आपकी जॉब लगी है उस, उस चीज़ पर निर्भर करता है ये एच आर ए, ठीक है। नौ परसेंट, अठारह परसेंट और सत्ताईस परसेंट, ये तीन, तीन प्रकार की जो एच आर ए मिलते हैं वो डिपेंड करता है आपकी जगह पे। मिनिमम अठारह सौ रुपये मिलते हैं, ठीक है, मिनिमम अठारह सौ मिलेंगे और मैक्सिमम चौवन सौ रुपये तक मिल जाएगा, ठीक है। तो सत्ताईस परसेंट वाला चौवन सौ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख लेंगे कि अब मिनिमम और मैक्सिमम दोनों चीज़ें हैं। तो यहाँ अगर मिनिमम लेके चलते हैं तो अठारह सौ रुपये अगर मिनिमम लेकर चलते हैं तो एच आर ए मिनिमम अठारह सौ रुपये हो जाएंगे दोस्तों। ट्रांसपोर्ट और ऑल सब भी मिलाकर आपका नौ सौ गुणे एक पॉइंट चार दो, ठीक है, एक पॉइंट चार दो से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, कुल मिलाकर हो जाएगा बारह सौ अठहत्तर रुपये। ये आपका ट्रांसपोर्ट का जो भी है खर्च एक्स्ट्रा मिल जाएगा, जो भी इस ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड जो भी खर्चे हैं वो आपको मिल जाएंगे बारह सौ अठहत्तर रुपये, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ग्रॉस जो सैलरी बनेगा, अब टोटल जोड़ने के बाद अट्ठारह हज़ार प्लस का पचहत्तर सौ साठ रुपये प्लस का अट्ठारह सौ प्लस का बारह सौ अठहत्तर, टोटल बने अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये। तो ये जो अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये ये ग्रॉस सैलरी बनेगा, ठीक है दोस्तों। नए वाला 2023 में जो ज्वाइनिंग होगा उसमें ये सैलरी का पूरा सैलरी स्केल है दोस्तों। तो ध्यान से देखिए, तो ये ग्रॉस सैलरी बनेगा कितना, अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तीस। डिडक्शंस मतलब कटेगा कितना, तो पच्चीस सौ छप्पन मिनिमम, और बाकी तो वो मन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना कटाना है। मिनिमम जो है पच्चीस सौ छप्पन कटेगा, उसके अलावे तीस रुपये और, तो टोटल जोड़कर हो जाएगा आपका कितना, पच्चीस सौ छियासी रुपये। तो ये डिडक्शंस हो गए, और डिडक्शन करने के बनता है अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तीस में से दो हज़ार पाँच सौ छियासी को घटा लेते तो नेट सैलरी बन जाता है छब्बीस हज़ार बावन रुपये। अब ये जो छब्बीस हज़ार बावन रुपये ये नेट सैलरी मिलेगा, यानी कि ये सैलरी जो है वो बैंक अकाउंट में खाते में ये जाएगा। अब यहाँ पर आप जोड़ सकते हो कि दोस्तों जिस, जिस भी कैंडिडेट को अगर चौवन सौ एच आर ए मिलता है तो उसमें आप ऐड कर सकते हो कितना, छत्तीस सौ रुपये और ऐड कर सकते हो। छत्तीस सौ जब ऐड कर लोगे दोस्तों तो कितना आ जाएगा आपका, तो दो ये हो जाएगा पाँच और आ, ये हो जाएगा आपका छः, और छः तीन नौ, ठीक है, यानी दो, उनतीस हज़ार बावन रुपये, ठीक है, लगभग यही होंगे ना, तो उनतीस हज़ार बावन रुपये हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं अगर जिस जिस भी कैंडिडेट का जो एच आर ए है वो चौवन सौ रुपये मिलते हैं तो उसका जो सैलरी हो जाएगा वो बढ़कर उनतीस हज़ार हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपकी जो है वो 2023 में जो नए कैंडिडेट है आरआरबी ग्रुप डी में ज्वाइनिंग ले रहे हैं उन लोगों का ये सैलरी जो स्केल है उसके बारे में हमने जिक्र किया। और भी अदर जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल के साथ बने रहें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।